वेल्कम टू आइब आज हम फ्रेंड्स एक्सरसाइज 11 करेंगे आज हम एक्सरसाइज 11 करेंगे लास्ट वीडियो में हमने ग्रैमे लॉग्स करें थे अब आपको इस एक्सरसाइज में ग्रैमे लॉग्स का यूज बताऊंगी तो चलो स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ यह सारा लिखा हुआ है शौट हैंड में बट हमें पहले इंग्लिश टू शौट हैंड करना है एक्सराइज 11 पिछे जो की है एक्सराइज 11 हमें फर्स्ट प्राइंग पढ़नी है पहले फिर इसको हमने स्टैनों में लिखना है खुद से स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आपसे मिस्टेक होईगी तो स्टार्ट करते हैं विक पहले यह दे शूट शीप ओल दे कॉल और मंडे इसे अमने लिखना है स्टैनों में प्राइंग ग्यान अपक्ड शीप जिसे स्टार्टिंग शीप और मंड करते है और स्टार्टिंग अजर्छा इन पना नियुक्त बाहले फिरस्टींग लिखना है ट्रॉट कि ट्रॉडय के यह झिलान धो और दसे ऑले यून शीज वर शीख अ ल ग्रमय लॉग्स देश उर्डॉडंडॉड जयूड़ कोई खोल आन मंटे दो 10th of माई अब फिरंग आपको मैं बता दू जो यह फुल स्टॉप है यह माए के बाद फुल स्टॉप है इसकी जगह हमने क्रॉस लगाने छोटा सा फुल स्टॉप की जगह ऐसे लगाने क्रॉस ठीक है फर्स्ट राइन होगी second ask the cashier ask the cashier to pay all the money into the bank into the bank at two today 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 का यह 2 हमने जो ग्राह में लोग किया है वह वाला 2 है today फुल स्टॉप की जगह छोटा सा क्रॉस का साइन पाने नेक्स थर्ड लाइन है miller and robby miller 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 or a key sound miller and robby say they hope to get all the lead ready to catch the ship to catch the ship adelaide on the fourth of the month money month month next four line fourth line का इंड हम the bill of leading should reach the bill of leading should reach Canada on the 5th of March March K and D पहले जब भी हम स्टॉग बनाएंगे सबस्वाले स्टॉग नाना है उसके बाद वावल्स पुट करते हैं Canada on the 5th of March full stop 5th who among all the party who among all the party may move the vote question mark dot full stop short cross friends यह थी हमारी exercise 11 इसको आपने अभी तो मैंने आपको यह लाइन वाइस कराया है इसको आपने आज़े पैरल में लिखना है जैसे यहां पर खत्म हुआ इसी के आगे से स्टार्ट कर देना है यह तीन लाइन में खत्म होज़ेगा पूरा पहरा आपको दिखाते हूं कैसे जैसे फूरी एक भी पूर्स इसी के आफ़े में लिखना है ask the cashier to pay all the money into the bank at to today अब इको दो नो लाइन एक में आ गई इसी के आगे से ही स्टार्ट कर देना है नेक्स्ट थावर्ड लाइन है मिलर एंड रोबी से मिलर एंड रोबी से देखोप तो गैट अल्द लीट आल्द नेट रेड़ी तो कैच रशे देखोबी अढलीट आल्द लीट इसालीट अ देखोबी का इस्ट लीट देखोबी से का ड़िट से लीट का लीट फिफ्थ और मार्च, फिर्ल स्टॉप, वो एमन अल्ड़ पार्टी, वो एमन अल्ड़ पार्टी, में मोव दर वोट, तीन लाइन में खत्म हो गया यह सारी फाइव गैंस, तो आपको जब भी लिखना है, पहरे बाइस लिखना है, ऐसे में, यह आपको 25 ताइम्स, इंग्लिश तू स्टैनो करना है, यह इंग्लिश देखकर स्टैनो में खुद ट्राय करना है, लिखने की स्टार्टिंग में मिस्टेक्स होएगी, जो जो मिस्टेख होएगी उसमें सर्कल करके, फिर पीछे से आप अब देख, फिर इंग्लिश यहां से देखकर स्टैनो में लिखोगे, और फाइव टाइम्स स्टैनो टू इंग्लिश इसमें क्या करना है, यह देखकर आपको इंग्लिश में लिखना है, अजे खूप जैसे दिखकर यह है, देखकर आपको इसमें आपको में लिखोगे, फुल स्टाब आपको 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 होगे, इसके वाल मिलर और भॉबी से वे वोग तू तूदे इसके वाल मिलर और भॉबी से ज़ वोग की वोग है वोग वाल मिलर आ भी तूदे हमे रद चानग वे लुड पर एए रिध आ तूदे है। to get the ship Adelaide on the 4th of the month the bill of reading should reach Canada on the 5th of March which full stop who among all the party may move the what English to stand no first then the stano in English convert to start starting mistake एक होईगी आपकी एक बार होईगी दो बार होईगी तीन बार होईगी उसके आपको हैबिट हो जाएगी इसकी थैंक्स वर वाचिक मैं चैनल वाइब्रियल अकेडमी